नमस्कार दोस्तों आप सभी देख रहे हैं इंगानियोज और आपके साथ मैं रिशेख पांडे इस वीडियो में हम बात करेंगे फिल्म पठान को लेकर फिल्म को रिलीज हुए करीब करीब दो महीने का समय बीच चुका है फिल्म के अगर कमाई को लेकर बात करें तो फिल्म ने कमाई के मामले में कई रिकार्ड अपने नाम किये हैं और 500 करोड का बॉक्स आफिस कलेक्शन करने वाली ये पहली हिंदी फिल्म बनी है और जिस तरीके से फिल्म अभी भी कमाई कर रही है उसा साफ़तार पर लगता है कि फिल्म करीब करीब साड़े 500 करोड के आस पास पास पहुँच सकती है क्योंकि फिल्म ने अभी तक 530 करोड के आस पास का बॉक्स अफिस कलेक्शन कर लिया है ये नमबर्स साब तार पर दरशाते हैं कि किस तरीके से शारुख खान ने बड़े परदे पर एक बहतरीन वापसी की है अब अगर रिकॉर्ड को लेकर बात करें तो इस फिल्म में कई रिकॉर्ड जो है वो अपने नाम किये है फिल्म जिस तरीके तो 50 दिनों से लगातार आपको बता दे की बड़े परदे पर शेली तो उसके बावजूद फिल्म में कई रिकॉर्ड अपने नाम किये अब अगर इस पात के रहें फिल्म के रिकॉर्ड को लेकर तो फिल्म अभीबी आपको बता दें कि 20 देशों में चल रही है, यहां पर पाथान लगी हुई है और पठान को देखने के लोग भारत पूलागी है अगर फिल्म को लेकर बात करें तो यह दूसरी ओर एक दिन में सबसे आदा क्लेक्शन, दो दिन में सबसे आदा क्लेक्शन, तीन में सबसे आदा क्लेक्शन का भी रिकॉर्ड फिल्म के नाम है, सबसे जल्दी 100 करोड की कमाई, 500 करोड की कमाई, 200 करोड की कमाई करने का record भी फिल्म के नाम है साथी साथ 500 करोड का box office collection करने का record भी पठान फिल्म के नाम है तो इन जानकारियों से आप साबता को समझ सकते हैं किस तरीके से पठान ने कई record अपने नाम की है फिलाल इस वीडियो में इतना ही बने रहे हैं इंडियारी उसके साथ नहीं बाद